नमस्कार, स्वागत है आपका खबरों का पंचनामा में। मैं हूं आपके साथ वक्ता। हम लेकर आए हैं देश और दुनिया की पांच बड़ी खबरें, जिस पर चर्चा के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar ji. Doctor साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
सबसे पहले नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। राहुल से ED की पूछताछ पर उग्र हुए कांग्रेसी, जमकर काटा बवाल, बैरिकेड तोड़कर ED ऑफिस के बाहर की आगजनी। राहुल से ED की पूछताछ पर कांग्रेस नेता Sheikh Hussain के बिगड़े बोल, PM Modi के लिए कहे अपशब्द, हुसैन के खिलाफ नागपुर में FIR दर्ज। ED के सवालों से परेशान satendra jain ने दिया गजब जवाब, बोले कोरोना से मेरी याददाश्त चली गई है, कुछ याद नहीं। राष्ट्रपति चुनाव पर विपक्षी दलों की बैठक पर mamata banerjee को करारा झटका, आप और TRS ने मीटिंग में शामिल होने से किया इनकार। Aditya Thackeray शिवसैनिकों के साथ पहुंचे अयोध्या दौरे पर, उद्धव ठाकरे ने खेला हिंदुत्व कार्ड। आज की सबसे पहली खबर राहुल गांधी से ED की तीसरे दिन की पूछताछ पर। National Herald case में पूछताछ के लिए लगातार राहुल गांधी ED दफ्तर में हाजिरी लगा रहे हैं। तीसरे दिन भी ED ने कई सवाल जवाब किए, लेकिन ये सवाल जवाब कांग्रेसियों को पसंद नहीं आ रहे हैं और बवाल का रास्ता अपना रहे हैं। आज ED दफ्तर के बाहर पूछताछ का विरोध करते हुए आग लगा दी, टायर जलाए गए, बैरिकेड तोड़ दिए गए। साथ ही दिल्ली पुलिस पर कांग्रेस लाठीचार्ज का आरोप भी लगा रही है, लेकिन पुलिस ने लाठी चलाने वाली बात को गलत करार दे दिया है। डॉक्टर साहब, कांग्रेस क्या चाहती है, मकसद क्या है उसका?
देखिए, कांग्रेस पार्टी को यह समझ में आ गया है कि RahulGandhi NationalHeraldCase में पूरी तरीके से फंस चुके हैं। जिस तरह से उनसे सवाल जवाब किया जा रहा है, जो सवाल पूछे जा रहे हैं उनके पास उनके जवाब नहीं हैं। उनसे पूछा जा रहा है विदेश में कितनी संपत्ति है, हिंदुस्तान में कितनी संपत्ति है, कितने बैंक अकाउंट्स हैं, किन किन बैंकों में आपके बैंक अकाउंट्स हैं और उसमें क्या-क्या रखा हुआ है। साथ ही साथ उनसे ये भी पूछा जा रहा है, ये जो यंग इंडिया कंपनी आपने जो स्टार्ट की, जिसका 76% जो शेयर है वो माँ बेटे के पास है, उसका रिश्ता शेल कंपनियों के साथ क्या है, पैसा आया कैसे आया, हवाला से आया, चेक से आया, कैश आया, इसका जवाब राहुल गांधी नहीं दे पा रहे हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि राहुल गांधी रोज शाम को निकलकर वो अपने वकील मित्रों जो कांग्रेस पार्टी के लीडर्स हैं उनके साथ वो डिस्कस करते हैं कि ये पूछा गया, ये जवाब दिया गया। अब जब ये समझ में आ रहा है कि राहुल गांधी इस केस में बच नहीं सकेंगे तो कांग्रेस पार्टी के कार्यकर्ताओं को ये आदेश दिया गया है कि जो प्रदर्शन है उसको उग्र किया जाए। और इसलिए आप देख रहे हैं हाथापाई, कहीं पुलिस पे हमला, सब जगह सब कुछ हो रहा है। लेकिन सबसे अहम जानकारी वो ये है कि कांग्रेस पार्टी के मुख्यालय में लोगों का जो उसको कह सकते हैं कि जो भाव है वो निराशाजनक है। वहाँ अब लोग नहीं पहुँच रहे हैं। एक दो दिन और अगर ये पूछताछ चलती है, राहुल गांधी न घर के रहेंगे न घाट के रहेंगे।
जी बिल्कुल, यानी कि ED की पूछताछ से कांग्रेस इतना बौखला गई है कि होश में ही नहीं है। महाराष्ट्र कांग्रेस के नेता Sheikh Hussain भी ED की कार्रवाई पर इतना तिलमिला गए हैं कि पीएम मोदी के खिलाफ अपशब्द कहे और कहा कि सोनिया गांधी और राहुल गांधी को कुछ भी हुआ तो देश में आग लगा देंगे, जिसके बाद नेता के खिलाफ नागपुर में केस दर्ज हो गया है। साथ ही ये मांग भी की जा रही है कि ऐसे नेता की जगह जेल की सलाखों के पीछे होनी चाहिए। डॉक्टर साहब, कांग्रेस नेता को उसके लिए क्या सजा मिलनी चाहिए?
देखिए, ये बदजुबानी जिस भाषा का उपयोग किया गया उसे मीडिया दिखा नहीं रहा, लेकिन ये जानना आपको जरूरी है कि इस बदबख्श ने क्या काम किया है। इसने कहा कि जिस तरह से कुत्ते की मौत होती है वैसे ही मौत प्रधानमंत्री मोदी की होगी। और ये बयान जब वो दे रहा था, महाराष्ट्र की सरकार के दो मंत्री बगल में खड़े थे और जब FIR दर्ज होता है तो ये कायरों की भांति अपने बयान से पलट जाता है। लेकिन बयान से पलटने की आवश्यकता इनको नहीं है, क्योंकि इनके ऊपर कार्रवाई होनी ही चाहिए, क्योंकि ये इतना ज़्यादा जोश में अपने होश को गवा चुका था कि उस भाषण के दौरान ये भी कहा उसने कि प्रधानमंत्री के बारे में मैं जो ये कह रहा हूं मेरे खिलाफ FIR दर्ज होगा। लेकिन जब FIR दर्ज हुआ है तो इसकी घिग्गी बन गई है। राहुल गांधी, सोनिया गांधी अपने भ्रष्टाचार को बचाने के लिए, उस पे पर्दा डालने के लिए कांग्रेस पार्टी के नेताओं का इस्तेमाल कर रहे हैं। और ये मूर्खता कांग्रेस कार्यकर्ताओं की है कि उनकी ही प्रॉपर्टी को, ये नेशनल हेराल्ड ये कांग्रेस पार्टी की मिल्कियत है, कांग्रेस पार्टी की वो प्रॉपर्टी है, उसको वो पर्सनल अपने पॉकेट में ले रहे हैं। और ये मूर्खों की भांति जो इनका चोर है उसके ही डिफेंस में आंदोलन कर रहे हैं और ये भाषणबाजी कर रहे हैं।
जी बिल्कुल, ED ने सारे भ्रष्टाचारियों के ऊपर ऐसा शिकंजा कसा है कि कोई जवाब नहीं दे पा रहा है और कोई जवाब देना चाहता है तो उसकी याददाश्त चली जाती है। money laundering case में फंसे केजरीवाल के मंत्री सत्येंद्र जैन भी ऐसा ही कुछ कह रहे हैं। ED ने सत्येंद्र जैन से कुछ कागजातों के बारे में सवाल किए थे। हवाला से पैसा पाने वाले ट्रस्ट से सत्येंद्र जैन का क्या कनेक्शन है, वो उनके मेंबर क्यों है? तो इस पर मंत्री जी का जवाब था कि जब से उन्हें कोरोना हुआ है तब से उनकी याददाश्त चली गई है। डॉक्टर साहब, क्या वाकई याददाश्त चली गई या ED के जो सवाल है उनके जवाब मंत्री जी के पास है नहीं?
भाई ये जो हिंदुस्तान का की राजनीति का नटवरलाल है केजरीवाल, क्या नगीना ढूंढ के लाया है ये। चोरी में पकड़ा जाता है तो यादाश्त चली जाती है। तो ये बात उसको केजरीवाल को पहले बतानी थी। कोरोना हुए तो बहुत समय हो गया उसको, तो बिना यादाश्त के वो मंत्रालय चला रहा है, बिना यादाश्त वाले शख्स के साथ मिलके कैबिनेट की मीटिंग कर रहा है ये केजरीवाल। दुनिया की सबसे ईमानदार पार्टी है हम, और हम कट्टर ईमानदार हैं। ये कट्टरता नजर आ रही है। होता ये है, जब चोरी पकड़ी जाती है तो अच्छे-अच्छे लोगों के होश जो है वो फाख्ते हो जाते हैं। यादाश्त नहीं गई है, यादाश्त जाने की ये नौटंकी कर रहा है। ऐसे ऐसे लोगों के लिए ही कोर्ट को बाकायदा नार्को टेस्ट करवाना चाहिए, वो सारी पोल पट्टी खोल देगा। अभी तो सिर्फ यादाश्त गई है, जब जेल जाना पड़ेगा, जब इसमें सजा मिलेगी, तब और क्या-क्या इनकी और इनकी पार्टी की जाएगी वो तो आगे आने वाले वक्त में ही पता चलेगा।
जी बिल्कुल, एक तरफ ED ने सबको लाइन में लगा रखा है तो वहीं दूसरी तरफ mamata banerjee सबको लाइन में लगाकर बीजेपी के खिलाफ रणनीति बनाने में जुटी हुई हैं। राष्ट्रपति चुनाव पर विपक्षी दलों की बैठक दिल्ली के कॉन्स्टिट्यूशन क्लब ऑफ इंडिया में हुई। mamata banerjee की इस बैठक में कांग्रेस और डीएमके समेत सत्रह विपक्षी दल शामिल हुए। बैठक में आगामी राष्ट्रपति चुनाव में विपक्ष की रणनीति को लेकर चर्चा हुई, लेकिन आम आदमी पार्टी, TRS और BJD जैसे दल बैठक में नहीं गए, जो mamata banerjee के लिए बड़ा झटका है। डॉक्टर साहब, mamata banerjee की बैठक से ये कुछ दल नदारद रहे हैं, आखिर क्यों?
देखिए, कौन हारे हुए मैच को खेलना चाहेगा?
हम्म।
राष्ट्रपति चुनाव के लिए तमाम विपक्ष एक उम्मीदवार खड़ा करना चाहती है। जिस उम्मीदवार को खड़ा करने की जुगत में ये लोग वो मैदान छोड़ के पहले ही भाग गया है।
जी।
अब देखिए, mamata banerjee ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की इस मीटिंग के बाद और ये कहा कि शरद पवार को हम लोग मना रहे हैं। भाई शरद पवार बेवकूफ़ हैं, शरद पवार बेवकूफ़ हैं। शरद पवार के अंदर तो वो लड्डू फूट रहे कि अभी भी वो प्रधानमंत्री बन सकते हैं।
हम्म।
राष्ट्रपति बनने के बाद तो यू टर्न नहीं है, उसके बाद तो रिटायरमेंट है, फिर सीधे पता नहीं कहाँ गर्त में चले जाएंगे।
जी।
तो अभी एनसीपी की एक मीटिंग हुई थी, गुप्त मीटिंग की क्या राष्ट्रपति बनना चाहिए या नहीं बनना चाहिए। तो मीटिंग में क्या फैसला लिया उसका कोई अनाउंसमेंट तो इन लोगों ने किया नहीं, लेकिन एक नेता ने कह दिया कि नहीं नहीं नहीं, अभी शरद पवार के पास दम है, वो तो जनता के बीच रह के काम करना चाहते हैं। मतलब वहां से मीटिंग में इन लोगों ने डिसाइड कर लिया कि राष्ट्रपति का चुनाव वो नहीं लड़ेंगे। mamata banerjee खिलाड़ी हैं, उनको लगता है कि वो फ्लाइट पकड़ के दिल्ली आएंगी और दिल्ली में चार पांच लोगों से मिल, कैसे कैसे लीडर्स थे वहां पे। और मैं आपको एक गुप्त जानकारी दे दूं, mamata banerjee की चाल ये है कि तृणमूल कांग्रेस का कोई शख्स जो है वो आगे आकर के राष्ट्रपति का चुनाव लड़े, और उसके लिए इन्होंने भी एक बहुत बड़ा नगीना ढूंढा है। किसको? यशवंत सिन्हा को। यशवंत सिन्हा का नाम टीएमसी के अंदर फ्लोट किया जा रहा है कि इनको राष्ट्रपति का उम्मीदवार बनाया जाए। तो ये कांग्रेस पार्टी क्या करेगी? और कांग्रेस पार्टी जहां इस मीटिंग में आ गई तो आम आदमी पार्टी क्या करेगा? TRS वाले इसलिए छोड़ के चले गए कि भाई कांग्रेस पार्टी से उनको अपनी जगह लड़, लड़ाई लड़नी है। ये जो विपक्षी एकता की बात होती है, इनके अंदर जो विरोधाभास है वो हमेशा वो प्रखर हो जाता है। इस वजह से mamata banerjee का ये जो नया ड्रामा राष्ट्रपति चुनाव को लेकर के है वो शुरुआती से ही फ्लॉप शो है। इससे कुछ नहीं होने वाला। एनडीए के पास, भारतीय जनता पार्टी के पास वो पर्याप्त वोट हैं जिससे वो किसी भी व्यक्ति को राष्ट्रपति के लिए चुनेंगे तो वो आसानी से चुनाव जीत जाएगा। कहानी यहीं पे खत्म होती है।
जी बिल्कुल, एक तरफ mamata banerjee विपक्ष को साध कर आगे की रणनीति बना रही हैं, तो वहीं उद्धव ठाकरे हिंदुत्व को साधने के लिए Aditya Thackeray को तैयार कर रहे हैं। खबरें ये हैं कि अयोध्या यात्रा के जरिए Aditya Thackeray को शिवसेना हिंदुत्व के चेहरे के तौर पर पेश करने की तैयारी में है। पार्टी ने तो यात्रा को पूरी तरह धार्मिक बताया, लेकिन भाजपा का साथ छोड़ने के बाद से ही शिवसेना पर हिंदुत्व के समझौते के आरोप लगते रहे हैं। ऐसे में अयोध्या यात्रा के जरिए शिवसेना ये साबित करने की कोशिश कर रही है कि हिंदुत्व आज भी उसके लिए अहम है। डॉक्टर साहब, उद्धव ठाकरे हिंदुत्व कार्ड खेलने की कोशिश कर रहे हैं?
देखिए, इसमें कोई डाउट नहीं है, कोई भी हिंदू अयोध्या जा सकता है, धार्मिक विजिट है, पर्सनल विजिट है, कोई दिक्कत नहीं है। बिल्कुल हर हिंदू को अयोध्या जाना चाहिए, ये उसका अधिकार है। पूजा पाठ करना चाहिए, अपने बच्चों को भी लेके जाना चाहिए, सबको लेके जाना चाहिए। लेकिन आप तो आए तो आए, ट्रेन भर के महाराष्ट्र से सिर्फ सैनिकों को भी लेकर के आए, तो ये यात्रा धार्मिक नहीं राजनीतिक हो गई, पहली बात। दूसरी बात ये कि आप उसको कहते हैं ना, नीतियां बनाएं कुछ और, घोषणा करें कुछ और। महाराष्ट्र के अंदर हनुमान चालीसा पढ़ने वालों के खिलाफ आप देशद्रोह का कानून लगा दें, उसको जेल में डाल दें और बजरंगबली के पुजारी को आप प्रताड़ित करें तो रामलला तो खुश होंगे नहीं। हनुमान जी को प्यार करने वाले लोगों के खिलाफ एक्शन लोगे और ये सोचोगे कि भाई रामलला का आशीर्वाद मिल जाएगा, ये तो पॉसिबल नहीं है। दरअसल आगे चुनाव है, कहाँ? मुंबई में बीएमसी का चुनाव है और वहां भारतीय जनता पार्टी और राज ठाकरे ने ऐसी गोलाबंदी की है कि जिसमें शिवसेना की इमेज एक हिंदुत्व की पार्टी के रूप में वो धाराशाही हो चुकी है। किसी तरीके से उसको रिवाइव करने की कोशिश की जा रही है। ये कोशिश शिवसेना को वैसे भी करना चाहिए, लेकिन ये सिर्फ इसको कह सकते हैं कि दिखावटी नहीं। आपको ये जो जलील एआईएम का जो सांसद, उसने नुपुर शर्मा के खिलाफ जो बयान दिए उसको गिरफ्तार करना चाहिए था, नुपुर शर्मा के साथ खड़ा होना चाहिए था, आपको हनुमान चालीसा के साथ खड़ा होना चाहिए। ये नहीं कि आप अजान के लिए पंद्रह मिनट पहले और पंद्रह मिनट बाद सारे हिंदू मंदिरों के लाउडस्पीकर को बंद करवा दें और ये कहें कि मैं तो हिंदुत्व वाले पार्टी उसकी विचारधारा को फॉलो करता हूं, तो ये जनता बेवकूफ़ नहीं है। जनता सब जानती है, सब समझ रही है।
जी डॉक्टर साहब, बहुत बहुत धन्यवाद इतनी जानकारी।
धन्यवाद।
खबरों का पंचनामा में आज के लिए इतना ही। देश विदेश की बाकी खबरों और उनके सटीक एनालिसिस के लिए देखते रहिए Capital TV. हमें लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और Capital TV को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार।